अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं Syed Omar Farooq अपने चैनल Omar Speaks की एक और एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। दोस्तों आज के एपिसोड भी हर स्पेशल एपिसोड है, थोड़ा सा लेट इसलिए है क्योंकि अभी अभी खबर आई है, तो मैं ये समझता हूँ कि आप तक ये खबर ज़रूर पहुँचनी चाहिए। कुछ ख़बरें आ रही हैं जनाब Expenses से रिलेटेड और कुछ मायूस कुन भी हैं, बट अजीब अजीब सी खबरें हैं। तो मेरा ये काम है कि जो भी लेटेस्ट अपडेट है वो आप तक मैं पहुँचाता रहूँ, ताकि आप हज में जो लोग इंटरेस्टेड हैं, जो चाहते हैं दिल से कि मैं हज कर हज पे जाऊँ, तो उन तक ये खबरें ज़रूर पहुँचनी चाहिए। पासपोर्ट से रिलेटेड हैं और भी बहुत सारी एप्लीकेशन से रिलेटेड हैं। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे सिर्फ इतनी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हज और उम्रा से रिलेटेड लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन से वाकिफ़ रहना चाहते हैं तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन पर अभी क्लिक कर लें। जी तो दोस्तों, सबसे पहले तो अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला जो लोग भी हज और उम्रा की सादत हासिल करना चाहते हैं तो अल्लाह ताला उनको अपने घर की सादत ज़रूर नसीब फरमाए, और वो सब तमाम लोग जो हज पर जाना चाहते हैं वो इस साल यानी कि दो हज़ार चौबीस में ज़रूर हज करें। मेरी इस दुआ के साथ वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले जनाब जो खबर आ रही है वो हज के Expenses से रिलेटेड है, और हुकूमत ने ऑब्वियसली काबीना तक ये खबर यानी कि पहुँचा दिया है। जो Policy है उसमें यही तजवीज़ किया गया है कि ग्यारह लाख रुपए हाजियों से वसूल किए जाएंगे। अभी फ़िलहाल यकमुश्त, यानी कि पहले किस्तों की बात कर रहे थे, अभी फ़िलहाल बात यहाँ पर आके रुक गई है कि यकमुश्त लिए जाएंगे। उसके बाद जो चीज़ें बचेंगी, जो यानी जो अरेंजमेंट्स करने के बाद जो चीज़ें पैसे बचेंगे वो हम हाजी साहिबान को वापस कर देंगे। तो आ, मैं तो सबसे पहले ये भी क्वेश्चन करता हूँ कि भाई ये तमाम चीज़ें आप पहले से ही कैलकुलेट कर लें, पहले अपने तमाम मुआहदे कर लें, लोगों से सिर्फ एक बीस हज़ार रुपये फ़ीस लें जो हज एप्लीकेशन की फ़ीस हो, तमाम मुआहदे कर लें, आपको Expenses पता लग जाएंगे। उसके बाद आप किस्तों में चाहे लोगों से पैसे ले लें, लोग कोई पैसे लेके भाग थोड़ी जाएंगे आपके कि एप्लीकेशन देके भाग थोड़ी जाना है। तो ये बहुत अजीब सी बात है कि ग्यारह लाख रुपए आप पहले ले लेंगे और फिर काफ़ी महीनों के बाद उसमें से दो लाख रुपए, तीन लाख रुपए आप लोग या डेढ़ लाख रुपए वापस कर देंगे। तो ये बैंक में जो पैसा पड़ा रहेगा वो भी अजीब सी बात है कि ये गवर्नमेंट जो है अपने पास इतना अरसा क्यों रखती है। Expenses से रिलेटेड यही बात थी। जो शॉर्ट टर्म जो हज है उसमें भी यही खबरें आ रही हैं कि उसमें भी इतने ही पैसे लिए जाएंगे और फिर तीन से चार लाख रुपए बाद में वापस कर दिए जाएंगे। इसका अभी तक कोई लॉजिकल आंसर मेरे पास तो नहीं है कि वो पैसे इतने ज़्यादा क्यों लेंगे और उसके बाद तीन चार लाख रुपए वापस क्यों कर देंगे। इसके साथ साथ कुछ खबरें प्राइवेट सेक्टर से भी आ रही हैं। जो लोग प्राइवेट हज में इंटरेस्टेड हैं कि वो इस साल शायद एक या दो क्रूज़ शिप लेंगे और उसके साथ वो यानी कि लेके लेके जाएंगे लोगों को बहरी जहाज़ पर। तो पहले भी लोग जाते थे आज से बीस पच्चीस साल पहले, तो उसमें सात सात आठ आठ दिन लग जाते थे। बट अब जो क्रूज़ क्योंकि शिप्स आ गए हैं तो उसमें दो से ढाई दिन के अंदर अंदर लोग वहाँ पर पहुँच जाएंगे। और ये एक से दो क्रूज़ शिप्स लेने का प्लान है प्राइवेट सेक्टर का, और उसमें तीन हज़ार से चार हज़ार एक क्रूज़ शिप में लोग हाजी साहिबान जा सकेंगे। तो ये खबर है, जो लोग प्राइवेट में इंटरेस्टेड हैं तो कम खर्चे में वो लोग हज पे जा सकेंगे।
इसके साथ जो पासपोर्ट से रिलेटेड खबर है वो ये कि बहुत अरसे से यानी कि तकरीबन पंद्रह बीस दिन से पासपोर्ट रुके हुए थे क्योंकि जो लेमिनेशन शीट थी वो सब लोग जानते होंगे, मैं भी जानता हूँ कि लेमिनेशन शीट ख़त्म हो गई थी और उसकी वजह से पासपोर्ट जो है वो प्रिंट नहीं हो पा रहे थे। तो अब खबर ये आ रही है कि जनाब वो लेमिनेशन शीट पहुँच गई है पासपोर्ट ऑफिस में और अब पासपोर्ट की जो प्रिंटिंग है वो स्टार्ट हो जाएगी। तो बहुत ज़्यादा पासपोर्ट पेंटिंग पेंडिंग है, तो अब उम्मीद है कि जल्दी जल्दी काम स्टार्ट होगा। और आपसे भी मैं यही कहूँगा कि जिन लोगों के अगर दिसंबर 2024 तक भी पासपोर्ट और आईडी कार्ड एक्सपायर हो रहे हैं तो वो अपने तमाम लोग आईडी कार्ड और पासपोर्ट रिन्यू करवा लें। इसके बाद अगर हम देखें तो हज एप्लीकेशन से रिलेटेड जो बात आ रही है वो ये कि काबीना में तो क्योंकि जो hajj policy है वो पहुंच चुकी है तो उसकी जो अप्रूवल है वो इस मंथ के एंड तक यानी कि उनतीस तीस तारीख तक एक्सपेक्टेड है, उसकी अप्रूवल आ जाएगी। और जो हज एप्लीकेशन का जो प्रोसेस है वो ये सुनने में आ रहा है कि छः से बारह तारीख के दरमियान कहीं कोई डेट की अनाउंस करेंगे कि आप एप्लीकेशंस दे सकते हैं। अगर 10 या 12 तारीख को भी हज एप्लीकेशंस का प्रोसेस स्टार्ट होता है इसी के दरमियान, तो कहीं नवंबर के एंड तक ये तमाम प्रोसीजर एप्लीकेशंस का कंप्लीट होगा। तो आप लोग अपनी तैयारी कर लें, अपने डॉक्यूमेंट्स की तैयारी कर लें, पासपोर्ट्स की, आईडी कार्ड्स की, पैसों की, तस्वीर की और जो फ़ोटो कॉपीज़ हैं, तमाम डॉक्यूमेंट्स आप अपने रेडी कर लें। पैसे तो आपने हर हाल में तैयार करने ही हैं क्योंकि तकरीबन 15 से 18 दिन सुनने में आ रहा है, 15 से 18 दिन या 20 दिन दिए जाएंगे एप्लीकेशंस को सबमिट करवाने के लिए। तो ऑनलाइन आप लोग अप्लाई करेंगे तो उसकी मैंने लास्ट ईयर भी एक वीडियो बना के रखी हुई है, अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे वो भी अवेलेबल है कि अगर आपने ऑनलाइन अप्लाई करना है तो वो कैसे करना है, उसका प्रोसीजर आप अभी से ही उस वीडियो में अगर कम्प्लीटली देख लेंगे तो आपको ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए किसी से हेल्प लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, किसी के सामने रिक्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो उस वीडियो को ज़रूर बहुत लाजमी है मेरे ख्याल में वो सब लोगों के लिए देखना जिन लोगों को ऑनलाइन अप्लाई नहीं करना आता। तो आज की वीडियो में नहीं कहना था, कमेंट सेक्शन में कोई कोई क्वेश्चन हो तो आप लोग ज़रूर पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा अगर मुझे पता होगा तो मैं इसका ज़रूर आपको जवाब दूंगा। चैनल पर अगर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने अपने घर वालों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।